गया मदरसे की जांच हो रही है, उस पर तमाम सारा विवाद मचा हुई है, खलबली एक विशेष वर्ग के अंदर मची हुई है कि ये टारगेट किया जा रहा है हमको। इस पर जनसत्ता दल का क्या?
विरोधी गतिविधियों में लिप्त होगा तो उसकी जांच चाहे मदरसा हो, चाहे मंदिर हो, चाहे कुछ भी हो, सबसे सर्व Mulayam Singh Yadav जी हम सब के नेता थे। उन उनसे जो मिला उन्हीं का हो गया। नेताजी धरती पुत्र थे।
आपने उनसे मुलाकात किया, कोई ऐसी उस मुलाकात के टाइम में आपकी बातचीत हुई हो, कोई खास याद ऐसा हो जो आप लोगों के सामने साझा करनी है कि राजा भैया से योगी जी की बहुत ज़्यादा करीबी है, इसलिए ये सत्ता के विरोध में नहीं जाना चाहते और बहुत ज़्यादा संघर्ष भी उतना नहीं करते।
हमारे मंडल अध्यक्षों की मीटिंग भी हुई है, काफ़ी चीज़ें प्रयास किया जा रहा है। बस ये है कि कितने तेज़ी गति से हम आगे बढ़ें, इस पर हम संघर्ष कर रहे हैं। समस्याएं जैसे पशु का नंबर एक की समस्या है। पशु जो है एक्सीडेंट में भी बड़ी दिक्कत है, पशुओं का कोई उपाय नहीं हो पा रहा है। हमारे किसानों की खेती लगातार वो चर रहे हैं, ख़त्म कर दे रहे हैं। इधर पहले सूखा मार दिया, अब पानी इतना गिर रहा है कि उससे फसल नुकसान।
का मतलब है कि जैसे जो पशुओं की समस्या है, ये सबसे बड़ी समस्या, एक्सीडेंट हो रहा है, खेतों में वो फसल चर ले रहे हैं किसान, इससे परेशान है। सरकार इस मुद्दे पर फेल रही। सत्ता दल पार्टी कहाँ है क्षेत्र में?
सत्ता दल पार्टी आदरणीय राजा भैया का सम्मान पूरे प्रदेश और देश में, आज तक मैं जहां भी गया हूं राजा भैया के ही नाम से मुझे सम्मान मिला है।
आप सभी को नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Jagannath Mishra और हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हमारे साथ में बस्ती जनपद से जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी के जिलाध्यक्ष बसंत सिंह क्षत्रिय जी जुड़े हुए हैं, जो कि आज हम अध्यक्ष जी से समय लिए और तमाम सारे राजनीतिक पहलुओं पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हमारे साथ में अध्यक्ष जी जुड़े हुए हैं, आपका स्वागत है हमारे चैनल
बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल को, आपको भी।
पर। सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि राजनीतिक पहलुओं पर न जाते हुए अभी आपने देखा कि आ, हमारे उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री रहे, रक्षा मंत्री रहे, देश के इतने बड़े नेता जिनको पूरा देश, पूरा प्रदेश धरती पुत्र के नाम से उनको संज्ञा दी जाती है, उनको बोला जाता, नेताजी की उपाधि उनको दी गई है, तो उनका निधन हो गया, जो कि ये बहुत ही अपूर्णीय क्षति राजनीतिक जगत के लिए मानी जा रही है। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, आदरणीय Mulayam Singh Yadav जी हम सब के नेता थे। उन उनसे जो मिला उन्हीं का हो गया। नेताजी धरती पुत्र थे, उनका इस तरह से चला जाना हमारे देश, हमारे उत्तर प्रदेश के लिए क्षति तो है ही है, लेकिन क्या किया जाए, सब ईश्वर की कृपा है। हम उनको सादर नमन करते हैं और मैं उनके लिए हमेशा दिल में हमारे जगह है और हमेशा उनको याद मैं करता रहूँगा।
नेताजी से आपकी मुलाकात हुई है पहले कभी?
मेरी दो बार मुलाकात हुई है, लेकिन मेरा कोई ख़ास परिचय नहीं था। लेकिन नेताजी हमको बगल बैठाए, हमसे हाल चाल पूछे और बहुत पहले की बात है, आज की बात नहीं, उसके बाद हमारी कोई मुलाकात नहीं हुई। लेकिन जो मिला वो यही बताया कि जातिवाद हर चीज़ से ऊपर उठ करके वो जिसको मानते थे खूब ठीक से मानते थे, उसकी ठीक से सम्मान करते।
दो दो बार आपने उनसे मुलाकात किया, कोई ऐसी उस मुलाकात के टाइम में आपकी बातचीत हुई हो, कोई खास याद ऐसा हो जो आप लोगों के सामने साझा करना चाहें?
मुलाकात में यह हुआ कि जैसे पहली बार हमने उनके जन्मदिन पर मिला था, उन्होंने हमको पकड़ करके अपने बगल बैठाया। इतने बड़ी हस्ती, यदि हमारे जैसे सामान्य लोगों का इतना सम्मान हुआ तो नेताजी से और हम मिले होते तो और करीब आ गए होते। ये हमारा दुर्भाग्य है कि हम उसके बाद नहीं मिल पाए।
इसका दुख है आपको आज?
जी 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 जी।
अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, चूँकि आप जनसत्ता दल के बस्ती जनपद से जिला अध्यक्ष बनाए गए हैं, जिला जनसत्ता दल आगे सन 2024 का चुनाव होने वाला है। सन 2022 के चुनाव में कुछ सीटें उन्होंने लड़ा था और कुछ असफ असफलताएं ज़्यादातर मिली हैं, आगे का क्या प्लान है?
देखिए, हमारी पार्टी अभी नई उठी है, हम लोग निरंतर संघर्ष कर रहे हैं। अभी हमारे गांव स्तर और बूथ जो स्तर है हमारा, वो बहुत मजबूत नहीं हुआ था। अब लगातार हम लोग भिड़े हैं, गांव-गांव में जा कर के बूथ स्तर को मजबूत कर रहे हैं। बूथ स्तर पे हमारी इतनी सशक्त हो पार्टी जिससे हम आगे किसी भी चुनाव को फाइट कर सकें।
जी।
जी।
राजा भैया के साथ आपकी मीटिंग होती है सर?
राजा भैया के साथ मीटिंग हुई है।
तो ऐसा कहा जाता है, बाहरी बातें भी चलती है कि राजा भैया से योगी जी की बहुत ज़्यादा करीबी है, इसलिए ये सत्ता के विरोध में नहीं जाना चाहते और बहुत ज़्यादा संघर्ष भी उतना नहीं करते हैं, ऐसा कहा जाता है।
देखिए, ऐसा नहीं है। राजा भैया राजा भैया हैं। राजा भैया का साथ जो देता है उसके साथ वो देते हैं। रही बात कि इस वजह से कोई हम लोगों को जो मीटिंग में बताया गया, हम लोकल मुद्दे जो हमारे आएंगे, किसानों के मुद्दे, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो क्षेत्रीय हैं, डीएम स्तर के हैं, इस मुद्दे को हम लोगों को पूरी छूट है। ऐसा नहीं है कि हम मतलब हमको कोई रोका गया है कि सत्ता के साथ ही चलिए। हम लोग अलग होकर के अपने मुद्दे को उठाते रहेंगे, जनसत्ता दल को मजबूत करते रहेंगे।
तो सन 2024 का चुनाव, उसमें चुनाव लड़ने की तैयारी चल रही है?
देखिए, वो पूरी तैयारी तो है। अभी हमारे मंडल अध्यक्षों की मीटिंग भी हुई है, काफ़ी चीज़ें प्रयास किया जा रहा है। बस ये है कि कितने तेज़ी गति से हम आगे बढ़ें, इस पर हम संघर्ष कर रहे हैं।
जी।
जी।
तो यहाँ पर आपने अभी समस्याओं का जिक्र किया कि जो लोकल समस्याएं हैं, क्या समस्याएं हैं आपके क्षेत्र की, इस बस्ती जनपद की?
लोकल समस्याएं जैसे पशु का नंबर एक की समस्या है। पशु जो है एक्सीडेंट में भी बड़ी दिक्कत है, पशुओं का कोई उपाय नहीं हो पा रहा है। हमारे किसानों की खेती लगातार वो चर रहे हैं, ख़त्म कर दे रहे हैं। इधर पहले सूखा मार दिया, अब पानी इतना गिर रहा है कि उससे फसल नुकसान है। मैं ये चाहता हूँ कि सरकार इस पर भी ध्यान दे और कम से कम बस्ती ज़िले में जितने नुकसान हुए हैं, कोई कोई किसान ऐसे हैं जिनके पास एक किलो भी अनाज घर नहीं जाना है। ऐसी स्थिति में
मतलब आप आपका कहने का मतलब है कि जैसे जो पशुओं की समस्या है, ये सबसे बड़ी समस्या, एक्सीडेंट हो रहा है खेतों में, वो फसल चर ले रहे हैं किसान, इससे परेशान है। सरकार इस मुद्दे पर फेल रही।
फेल की तो मैं बात नहीं करता, लेकिन ये मैं ज़रूर कहता हूँ कि जिस तरह से सरकार पहली बार मोदी जी भी ने, हमने सुना था कि मोदी जी भी कहे थे कि हम इसका कोई निदान करेंगे, और योगी जी भी इस पर सोच रहे थे, लेकिन जो निदान होना चाहिए अभी वो कुछ इस ज़मीनी स्तर पे दिख नहीं रहा है।
इस पर उदासीनता है।
उदासीनता जो जैसे जो केवल ज़मीन और खेती के भरोसे है, जो एक बीघा खेती जोत बो करके किसी तरह से अपने बच्चों का जीवन यापन कर रहा है, उसकी खेती पूरा नष्ट हो जा रहा है। जो हाईवे पर चल रहा है वो लगातार खतरे में है, जानवर सब हाईवे पर आ जाते हैं।
जनसत्ता दल पार्टी कहाँ है क्षेत्र में? न कहीं रैली हो रहा, न कहीं धरना प्रदर्शन, न कहीं ज्ञापन दे रहे हैं आप लोग, अभी कहाँ है सर?
जन जनसत्ता दल पार्टी सबके दिल में है, सबके दिमाग में है। जनसत्ता दल पार्टी आदरणीय राजा भैया का सम्मान पूरे प्रदेश और देश में, आज तक मैं जहां भी गया हूं राजा भैया के ही नाम से मुझे सम्मान मिला है। रह गई बात हमारे ज़िले की, हमारे ज़िले की बूथ कमेटी मैंने ब्लॉक स्तर की कमेटी गठित किया है और ज़िले स्तर की कमेटी गठित है। बूथ स्तर की कमेटी कुछ जगहों पर गठित हुई है और कुछ जगह के लिए प्रयास चल रहा है।
जी।
हमारी पार्टी निरंतर प्रगति की तरफ अग्रसर है। रही बात आगे की, आगे आप देखिएगा क्या होता है।
जी।
जी।
मैं आपसे एक प्रश्न जानना चाहूँगा, अभी आपने देखा कुछ दिन पहले योगी सरकार के द्वारा एक महत्वपूर्ण फैसला लिया गया, मदरसे की जांच हो रही है, उस पर तमाम सारा विवाद मचा हुई है, खलबली एक विशेष वर्ग के अंदर मची हुई है कि ये टारगेट किया जा रहा है हमको। इस पर जनसत्ता दल का क्या कहना है?
देखिए, टारगेट तो नहीं कहा जा सकता। कारण यह है कि चाहे वो कोई हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई वर्ग का हो, यह देश विरोधी विरोधी गतिविधियों में लिप्त होगा तो उसकी जांच चाहे मदरसा हो, चाहे मंदिर हो, चाहे कुछ भी हो, सबसे सर्वोपर देश है। देश के अंदर सब रहते हैं और देश ही हमारे लिए सब कुछ है। जो देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त होगा उसके साथ कोई भी जाति धर्म नहीं देखा जाना चाहिए, उसके साथ कार्रवाई होनी चाहिए। बस ये है कि निर्दोष उसमें न फंसाए जाएं।
राजा भैया ने इस पर कुछ बयान दिया है?
राजा भैया फिलहाल अभी कोई बयान आया नहीं है, लेकिन ये हमारा व्यक्तिगत है कि पहले हमारा देश है, उसके बाद हम सब हैं।
आप आप मीटिंग में मिलते हैं तो उनसे कुछ कहते हैं?
मीटिंग में तमाम पार्टी के मुद्दों को, लोकल मुद्दे उठाए जाते हैं। अब चूँकि बहुत चीज़ें हैं जो अभी सत्ता में ना होने को वजह से हम कर तो सकते नहीं हैं, हम केवल अपनी बात को रख सकते हैं। तो हम अपनी बात राजा भैया के सामने भी रखते हैं, अक्षय प्रताप, आदरणीय अक्षय प्रताप भैया भी पास रखते हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं विनोद सरोज जी, पांच बार से लगातार विधायक हैं, दो बार उनके पिताजी विधायक रहे, उनके पास रखते हैं। हम लोगों की जो समस्या है, जो जिला कमेटी की समस्या है, वो राजा भैया और हमारी कमेटी खूब सुनती है और मनन करती है और समय आने पर उसको उठाएगी।
दोस्तों, अभी तक आप सभी बस्ती जनपद से जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी के जिलाध्यक्ष बसंत सिंह क्षत्रिय जी को सुन रहे थे, जो कि हमने तमाम सारे राजनीतिक पहलुओं पर चर्चा किया। जनसत्ता दल पार्टी को लेकर आगामी सन 2024 के चुनाव में क्या रणनीति होने वाली है, कितने सीटों पर चुनाव लड़ने वाली, तमाम सारी बातों पर हमने फोकस किया। आप सभी इस वीडियो को सुनिए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर कीजिए ताकि ने, नेताजी की आवाज़ बहुत दूर तक पहुँच सके। सर, आपने समय निकाला हमारे लिए, हमसे बातचीत किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।